दूस्तो स्वागत है आप सभी को हमारी चैनल डेटू डेट में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार माध्यमी के वंच माध्यमीक सिक्षक भरती के बारे में और मेरा में फोकस रहेगा इस वीडियो में पटना और मधुबनी डेश्टिक पे क्योंकि यह दो ऐसे ड देरी में जो रोष्टर को जारी किया गया है तो समझ सकते हैं कि कैसे कंडिडिट फॉर्म को अपलाई करेंगे और दूसरा डेश्टिक मैंने जो चूझ किया है वो पाटना डेश्टिक है पाटना डेश्टिक के लिए भी 9 सेप्तंबर के आसपास रोष्टर जारी हुआ है जबकि इसमें जो है आपको सहर के भी बहुत सारे नियोजन इकाईया है इसके बावजित यहां पर भी रोष्टर देर से जारी हुआ है ठीक है और यहां पर पाटना डेश्टिक के लिए 10 दिन बाद से आवेदन पर किरिया भी अस्टार्ट हुआ था तो यहां पर इसी के तास जितने भी डिश्टिक है वहां पर आवेदन कर सकते हैं और जितना ज़्यादा नियोजन इकाईयों में किजिएगा उतना ही ज़्यादा आपके लिए फायदे मंद है किमकि अगर एक जगह से आपके मेरी ट्लिस्ट में नाम नहीं आता है तो दूसरे ज़्यादें गह हो सकता है कि आजाए इसलिए जितना ज़्यादा नियोजन इकाई में किजिएगा उतना आपके लिए बहतर साबित हो सकता है ठीक है और आपको बतला दूँ कि अगर अभी तक आप मेरी टेलेग्रम चैनल को जोईन नहीं कहीं तो जोईन कर लिजिएगा कि वहां पे सबसे बहुत ज्यादा वहां पर पिछला वीडियो सभी देख सकते हैं और इसके डिगार्डिंग में अलग से प्ले लिट भी बना चुका हूं यहां पर सेनियर से रिगार्डिंग प्ले लिस्ट है और यहां पर प्राथमिक शिक्षक से रिगार्डिंग भी प्ले लिस्ट है तो आप उच माध्यमिक और माध्यमिक से रिगार्डिंग अगर सभी वीडियो देखना चाते हैं तो देख लिजेगा सभी क्वालिफिकेश यह माध्यमिक सिख्षक के लिए जरूरी युग्जिता है उसके बाद में उच माध्यमिक सिख्षक में अपलाई करना चाहते हैं उसके लिए आपको बेड़ चाहिए प्लस एस्टेटी टू उत्रिन होना चाहिए और प्लस जो है आपको पोस्ट इग्रिजुएशन का डिगरी होना चाहिए ठीक है यह क्वालिफिकेशन हो गया में यहीं क्वालिफिकेशन है और ज्यादा जनकारी के लिए मेरा जो पिछला वीडियो से वो विजिट कर सकते हैं तो पर देख सकते हैं रोष्टर है उच माधेमी आपको बता होगा यानि कुल मिला कर बोला जाता बहुत ज़्यादा ये रोश्टर को अपलोड किया गया है पहले हम पीडियफ को ओपिन करते हैं देखते हैं कि आजनकारी दिए यहाँ पे देख सकते हैं यहां पर नयूजन इ कर जाले जीला सिख्छा पदा दिकारी मद हुआ नहीं और यहां पर देखिए यहां पर सब्जेक्ट वाइज यहां पर रोस्टर बताया गया है और किस केटेगरी के लिए कितना सीटे यह भी बता दिये गया है तो यह आप देख सकते हैं यहां पर आपको नियोजे नहीं का आप मिल जाएगा और बागी है यहां पर सब्जेक्ट वाइज और कैटेग्री वाइज डीटल मिल जाएगा पोस्टसरे इगारिओं यह उस्टर माध्यामिक के लिए हैं यहां पर देख लिए दिखें यहां पर देख ऐखिए आप सीप चक्षक है उनके लिए आवेदन है और दूसरा जो है उच्छ माध्यमिक दूसरा पीडिया पर जो दिया गया है देखिए यहां पर यहां पर इसे ओपन कीजिएगा तो ऐसा कुछ ओपन होगा और इसमें बाड़ा ही कम-कम सीट दिया गया है तो आप देख सकते हैं और यहां पर नगर पंचायत घोगर डिया तो ऐसा कुछ है कैसे आवेदन करना है उसके बारे में मैं सभी वीडियो यहां पर बना चुका हूं लेकिन थोड़ा से मैं आपको डीटेल जरूर प्रुवाइड करांगा आते हैं परटना डेस्टिक में परटना डेस्टिक का रोस्टर द किया गया है देख सकते हैं टोटल कितना पीडियाफ है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस एगार पीडियाफ यहां पर अलग अलग पीडियाफ है यहां पर आगई बढ़ने से पहले मैं आपको बतला दूं कि दो टाइप का नियूजन इकाई है पुड़े बिह अलग अप्लिकेशन फोर्म में दोनों अप्लिकेशन फोर्म का फॉर्मेट में भी मैं आपको दिखाऊंगा तो वीडियो के यहन तक बंदि रहेगा और सभी जनकारी भी मैं आपको प्रवाइड करा देता हूं देखिए सबसे पहला पीडियाफ यहां पर दिये गया है इस पता दिया गया है अब देख सकते हैं अगर हाथों हाग देना चाहते हैं तो नगरपरसित खोगोल प्रजाले परगणळ पटना दिया गया है लेकिन मैं यह सभी detail pin code के साथ भी आपको बताने वाला हूं यहाँ पर आगे provide करेंगे है अब आगे दूसरा PDF खोलते हैं मैं line by line PDF खोलते चलता हूं ठीक है यहाँ दूसरा PDF यहाँ बताया गया है यह है दूसरा PDF देख सकते हैं यह rooster बताया गया है नगर परसद खोगोल के अ ज्यादा यहाँ पर detail देखनों को मिलेगा तीसरा PDF यहाँ पर देख सकते हैं यह सभी जनकारी जो उसमें दिये गये तो है वह साथ ही साथ यहाँ पर देखिए अगर इस नियोजन इकाई में देखिए नियोजन इकाई का क्या नाम है पतना नगर निगम पतना ठीक है यह प सब्सक्राइब ऐखिए पकिन को आग पतना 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 निगम पतना निगम की काई में ऎगर हाथों अट देना चाहते हैं तो यह अपर वाला जो एड्रेश से बाइपोस्ट देने का माध्यम के द्वारा यह एड्रेस दिया गया है ठीक है और यहां पर बताया गया अवेदन पत्र भरने है तु समाने निर्देश यह सभी डाइरेक्शन दिया गया है इसे आप अच्छे से पढ़ लीजिए अगर आप संगीत कम्प्यूटर भी से के यह जरूर आप केर कीजिएगा मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूं और साथ ही यहां पर बताया के अधूरा एवं और स्पस्ट आवेतन पत्र स्विकार नहीं किये जाएंगे यह सभी डीटेल दिया गया है और कौन-कौन सा डोक्मेंट लगेगा इसके रिगारिंग भी मैं डीटेल बता चुका हूं तो नहीं देखें तो देख लिजेगा और साथ में यहां पर पात्ना नगर निगम से रिगारिंग रोस्टर भी दिया गया है ठीक है और पात्ना नगर निगम में जितने भी नियोजन इकाईया है यहां पर देख लिए उच्छ माध्यमिक करके पड़ते हैं तो सबी जनका रिया को किलिए रहते जाएगा थोड़ा लेकिन आपको टाइम देना पड़ेगा अगर आप अपलाई करना चाहते हैं तो थोड़ा सा तुर आपको समय देना है पड़ेगा तो देखें यहां पर जैसा कि मैंने बोला था नगर निगम का ज लिखा दूंगा देखिए यहां पर नगर माध्यमिक के लिए दोनों में से किसी एक को टीक करना हो जिसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं ठीक हैं और उसके बाद में नगर या पंचाईत का नाम या फिर नगर परशत का नाम यहां लिख देना है फिर basic detail आपको भर देना है इसमें qualification से regarding detail भरना है यहाँ पर अस्थान फिर date और यहाँ पर आवे तक का मिल भी जाएगा यहाँ दो लिफाफा भेजते हैं तो आपको मिल जाएगा और यहाँ बतला दो कि फोटो की जगह पर आपको फोटो चिपकाने के बाद में उस पर signature भी कर देना है कि आपको अभी परमानित फोटो बोल रहा है तो फोटो पर साइन भी कर दिजिएगा आप प इसमें देखिएं तु यहाँ है और और नहीम में में जमकर नहीं चाहते हैं तो तका में है तो यहाँ नगर पंचाईत वाहिं आपको आवधन में जमा कर लगा और क्या बता कुँपा है और आपको बतल्या फहां से शुरू होता है जो जिला पर्षद का नियूजर्ण भी आपको जिला परषद वालवा नियूजर्ण कहीं है देखे लिजए यहाँ पे जोंकर कर आपको दिखाता हूँ यहाँ परशद के लिए अपलाई करना चाहते जिला परशद अलग है और सात में आपर अलग है अगर आप डाग के द्वारा देना चाहते हैं तो और आपको जाना ओगा यह सब्धाने के लिए अलग यहां पर प्रपत्र दिया गहे आप देख सकते हैं इसे फ्यल कने के बाद में सभी document अटेज करने के बाद में भेज सकते हैं पत्य पर हैं यह सभी टिटियल है और बहुत सारी नियूजन फिर है इसे आप पढ़िएगा अच्छे से तो किलियर हो जाएगा लेकिन मैं आपको सौट में बता चुका हूं कि दो टैप के नियूजन इकाई हैं पहला है आपको नगर निगम का दूसरा जीला परसद का नगर निगम के नियूजन इकाई में अपलाई करना चाहते हैं तो नग कि इसके बारे में बहुत सारे केंडिर्स को पता भी नहीं होगा जो अधर डिस्टिक से बिलोंग करते हैं क्योंकि इसका जो है आवदन परक्रिया बहुत बाद में शुरू हुआ है यह मैंने आपको डिटेल बता दिया है और जदा जनकारी के लिए आप कमेंट कर सकते हैं तो आप जरूर से बोल सकते हैं मिलते हैं किसे और नए वीडियो में तब तक लिए बाई जहिंद बंदे मतरम थैक्स रोजिंग